दित्तिमंत्री निर्मला सीतरमन ने मोधी सरकार का आखरी बजट पेश किया बजट पेश होने के बाद पीम नरिंद्र मोधी ने कहा कि यह बजट विक्सित भारत की यूवा गरीब महिला और किसान पर आधारित है यह देश के निर्मान का बजट है इसमें 2047 के भारत की नीब को मजबूत करने की गैरेंटी है मैं निर्मला जी और उनकी टीम को बहुत बधाई देता हूँ इसमें भारत की यंग एस्पिरेशन का प्रतिविम्ब है और टीम ने कहा कि अब हमने 2 करोड और नए घर बनाने का लक्ष रखा है पहले हमने 2 करोड लगपती दीदी बनाने का लक्ष रखा है जिससे बढ़ाकर 3 करोड कर दिया गया है इस बजट में गरीब और मध्यम वर्ग को एमपावर करने पर जोर दिया गया है आज का ये बजट इंट्रिम बजट तो है ही लेकिन ये बजट इंक्लूजीव और इनोवेटिव बजट है इस बजट में कंट्यूनिटी का कॉन्फिडेंस है ये बजट विक्षीद भारत के चार स्थम युवा गरीब महिला और किसान सभी को एमपावर करेगा निर्मला जी का ये बजट देश के भविश के निर्मार का बजट है इस बजट में 2047 के विक्षीद भारत की नीव को मजबूत करने की गारंटी है मैं निर्मला जी और उनकी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों इस बजट में युवा भारत की युवा आकांग्शाओं का भारत की यंग एस्पिरेशन्स का प्रतिमिम्भ है बजट में दो महत्वपूर नीने ले गए हैं रिसर्च और इनोवेशन पर एक लाग करोड रुपिय का फंड बनाने की गोशना की गई है बजट में स्टार्ट अप्स को मिलने वाली टैक्स शुट के विस्तार का भी एलान किया गया है साथियों इस बजट में फिस्कल डेफिसिट को नियंत्रण में रखते हुए केपिटल एक्सपेंडिचर को ग्यारा लाख ग्यारा हजार एक सो ग्यारा करोड रुपिय की एतिहासिक उंचाई दी गई है अर्थ साथियों की भाषा में कहें तो एक प्रकार से स्वीट स्पॉट है इससे भारत में 21 सदी के आधुनिक इंफ्रास्रक्टर के निर्मार के साथ ही युवंगों के लिए अंगिनित रोजकार के नए अउसर तयार होंगे बजेट में बंदे भारत स्टैंडर की 40,000 आधुनिक बोगियात बना कर उन्हें सामान्य यात्री ट्रेनों में लगाने का एलान किया गया है इससे देज के अलग-अलग रेल रूट पर करोड़ों यात्रियों में आराम दायक यात्रा का अनुभव बढ़ेगा साथियों हम एक बड़ा लक्ष तय करते हैं उसे प्राप्त करते हैं और फिर उससे भी बड़ा लक्ष अपने लिए तय करते हैं गरीबों के लिए हमने गाओं और शहरों में चार करोड़ चे अधिक घर बनाए अब हमने दो करोड़ और नए घर बनाने का लक्ष रखा है हमने दो करोड महिलाओं को लगपती दीदी बनाने का लक्ष रखा था अब इस लक्ष को बढ़ा कर तीन करोड़ लगपती दीदी बनाने का कर दिया गया है आई शुमान भारत योजना ने गरीबों की बहुत मदद की है अब आंगनवाडी और आशा वरकर उन सब को इस योजना का लाब मिलेगा साथियों इस बजेट में गरीब और मद्दमबर को एमपावर कर दे उनके लिए आएके नए आउसर बनाने पर भी बहुत जोड दिया गया है रूप्टॉप सोलर अभ्यान में एक करोर परिवारों को सोलर रूप्टॉप के माद्यम से मुप्त बिजली प्राप्त होगी इतना ही नहीं सरकार को अतिरिक्त बिजली बेच कर लोगों को 15 से 20 हजार पतिवर्ष की आए भी होगी और यहर परिवार को होगी साथियों आज जीस इंकम टैक्स रेविशन स्कीम की गोशना की गई है उससे मद्यमबर के करीब एक करोर लोगों को बड़ी राहत मिलेगी पिछली सरकारों ने सामान्य मानवी के सिर पर दसकों से ये बहुत बड़ी तलवार लटका कर रखी थी आज इस बजेट में किसानों के लिए भी बहुत महत्रप्पों और बड़े निर्ड़े लिए गए नेनो डियेपी का उप्योग हो पश्वों के लिए नई योजना हो पीएम मत्स संपधा योजना का विस्तार हो और आत्मन निर्भर ओयल सीड़ भ्यान हो इससे किसानों की आय भड़ोगी और खर्च कम होगा मैं एक बार फिर सभी देश वाज़ियों को इस अइतिहासिक बजेट के लिए शुबकामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद